हरे कृष्णा राधे राधे आज आपको भक्त के विश्वास की एक बहुत ही सुन्दर सत्य घटना बताती हो पनारत शहर में एक पंडित कृपा राम दूबे जी महाराज थे राम जी के अनन्य भक्त बहुत ही सुन्दर राम कथा सुनाते थे गले में उनके साक्षा सरस्पती जी का वाग था रामायन की एक एक चौपाई उन्हें याद थी जब प्रेम और भाव से कोई भी चौपाई कहते तो सुन्ने वाले मंत्र मुंध हो जाते थे शीराम उनकी प्राणों में पसे थे सन 1990 में जब अयोध्या जी में शीराम लाला के मंदिर पर विवाद हुआ था तब पंडित कृपा राम दूबे जी ने भी सहयोग किया और पैर पर गुली खाई थी उसके बाद उन्हें चलने फिरने में काफी तकलीफ रहती थी पर भक्तों के लिए ये कोई परिशानी नहीं होती गर्व की बात होती है पनारस में उस समय पर जाती वाद बहुत ही जादा था उपर से भारी संख्या में सेलानी आते थे जिससे लोगों के बीच में विचारों का मद्भे बहुत ही जादा पड़ गया था इसी में उनके एक साथी थे फौजदार शर्मा जी शर्मा जी और पंडित कृपा राम दूबे जी के 26 का आपड़ा चलता रहता था उनके विचार कभी मुलते ही नहीं थे पंडित कृपा राम दूबे जी रामलीला मंडली में निद्देशत थे और हार्मोनियम पर बैठ कर मंच संचालन भी करते थे वही फौजदार शर्मा जी उस मंदली में साथ संचा और राम लीला से जुड़ी अनेग विवस्था दिखते थे प्रभू कृपा से गारी चल रही थी अब आपको पंडित प्रिपा राम दूबे जी के जीवन में खटित एक बहुती सुन्दर घटना बताती है इस घटना ने उनका प्रत्यक्ष रूप में भगवान शीराम से साक्षाकार करवा दिया भग्त को भगवान से मिलवा दिया हुआ कुछ ऐसा कि उनकी मंडली को तुलसी गाव तहसील सिल्दा रायपूर से राम लीला खिलने का निमंत्रण आया सन 1922 ओक्टूबर के महीने में वो अपनी मंडली के साथ तुलसी गाव राम लीला खर्स्तूती के लिए गए उनकी मंडली में 24 पच्चिस कलाकार थे गाव की पंचायत की तरफ से उनके रुकने रहने खाने आधी की पड़िया विवस्था की गए थी वहीं सभी कलाकार रहते रिहसल करते खाना अपना बना देखाते एक दिन पूरी मंडली बैठी हुई थी और रिहसल चल रही थी पंदित क्रिपा राम दूदे जी ने फौशदा शर्मा जी से कहा भया इस बार वो शिव धनुष हलकी और नरम लकडी का बनवाना ताकि राम का पात्र निभा रहे 17 साल की युवक को धनुष तोड़ने में परिशानी ना हो पिछली बार धनुष तोड़ने में बहुत समय लग गया था अब इस बात को सुनकर फौशदार शर्मा जी को गुसा आ गया वो सोचने लगे अरे यह दूबे तो अपने आपको बड़ा ही महाग्यानी समझ रहा है क्या हमें कुछ ना आता हमें कुछ ना पता जो भी गलत हो उसका सारा कच्छ ठाओं मेरे ही सर मर देता है अब इस बात को लेकर पंड़जी और फौशदार में कहा सुनी हो गए बाकी लोगों ने पंड़जी का साथ दिया उन्होंने फौशदार को बोला भी पंड़जी सही बात कह रहे है इसमें तो कोई गलत बात नहीं है अब इस बात को लेकर फौशदार पंड़जी से काफी करना ही पड़ेगा वो गाउं के एक पहलवान के घर में गए और कहा कि उन्हें राम लीला में लोहे के एक छड़ की जरुद पड़ गई है क्या आपके पास है अब राम लीला में सेवा के लिए कौन मना करेगा फाई इसी भाव से पहलवान ने उसे बड़ा और मोटा लोहे क चड़ दे दिया अब चड़ लेके फौशता दूसरे गाउं में लोहार के पास कया और उसे धनुष के अकार में बोला कि इसको थोड़ा सा धनुष का अकार दे दो चड़ को अब रास्ते में उसने उस धनुष पर कपड़ाला पेट दिया रंगीन कागत से उसे सजा दिया अब देखने में तो वो एक नॉमल धनुष ही लग रहा था और इस तरह से धनुष को तयार करवा कर उसने गाउं के घर में उसे रखवा दिया जिस देन उस प्रसंग का मंचन होना था उसने जब रामलीला शुरू हुई तयारिया हो रही थी तो पहले तो नॉमल लकड़ी का जो धनुषता वो रखा हुआ था और फॉट दाने पड़े चुपके से बड़ी चलाकी से वो धनुष बदल दिया और लोहे वाला धनुष लाकर मंच के आगे दख दिया खुद जाके पर्दे के पीछे खड़ा हो गया और तमाशा देखने लगा रामलीला शुरू और होकर राम चरित्र मानत के दोही का पाट कर रहे थे हसारों की संख्या में दशक शिव धनुष भंग देखने के लिए आए वे थे रामलीला धीरे धीरे आगे पड़ रहे थी प्रसंग चल रहा था सारे राजाओं के बाद राम जी कुरू की आगया लेकर धनुष भंग कि भाई क्या करें रफ लाक को इतने हजारों लोग बैठे हुए नенный पर घड़ा है थाट में इतने लोग हाथों सुछ द्रााम के दने कर भाई हैं बखहान dak कि आज तो भाईया इज़त चली जाएगी हसारों लोग भगवान की लीला को देखने आए हैं यहां कलाकार की बात नहीं है स्वैम प्रभूर राम की इज़त दाओ पे लगी है पंड़ा जी ने कलाकार को आखों से रुकने का इशारा किया और धनुष के प्रदिक्षना लग भी शुरू करी जिन लोगों ने ये लीला अपनी आखों से देखी थी उन लोगों ने बाद में बताया कि इस इशारे के पास जैसे पंड़जी ने आखे बंद करके हार्मोनियम पर हाथ रखा हार्मोनियम से दिव्वे स्वर निकलने लगे वैसी स्थी वैसा गायन करते सारे दर्शक जो जैसे जड़ हो गए थे नगाडे से निकलने वाली परंप्रागत अवाज भीष्न दुदंबी में बदल गए थी पेट्रो मैक्स की धीमी रोशनी बढ़ने लगी थी आसमान में बिना बादल के बिजली कौन्थने लगी थी और पूरा पंडाल आकाश से आ रही रोशनी से जग्मक कर रहा था दर्शको की को समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है मतलब पहली बार उन्होंने डिजिनियर इफेक्स सेखे होंगे उस समय किसी को कुछ नहीं समझ में आ रहा है ये क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है पंड़जी खुद को र लोग बताते हैं कि यह सब हुआ और कब हुआ किसी को कुछ पता ही ने चला किसी ने कुछ नहीं देगा पस एक पल हुआ और धनुष की बिलकुल टूटने के भेंकर अवाज आई और धनुष चूटने के बाद ही सब चीजे पहले जैसी नॉर्मल हो गए उस कलाकार को भी नहीं पता चला कि क्या हुआ उसने कब और कैसे वो इतना भारी धनुष तोड़ा जिसको बाद में वो उठा भी नहीं पा र हो रहे थे लोग मंच की तरफ फूल फेक रहे थे एक अलगी आकरशन एक अलगी जो सब में भरा हुआ था पंड़जी मंच के बीच में आये और तूटे धनुष और कलाकार के समुख दन्वत हो गये पंड़जी की आँखों से शदा के आंसों निकल रहे थे दूर खड़ा फॉजदार भी अपने के पर रह रहकर आसु बहरा था शर्मा जी ने यह सब किया था पंड़जी को नीचा दिखाने के लिए पर आज वही पंड़जी उसके लिए महान हो गये थे वो मंच पर गया और सब के सामने पंड़जी को हाद जोड़े पाउच हुए आज शर्मा जी के आंकों में जो आसू थे वो सचे थे अब खुद सोचो लोहे का धनुष कैसे तूटा होगा कैसे वो भिष्ण जो अवाब थी वो कैसी अवाई होगी सोचो और जेकारा लगाओ बोलो भगता और भगवान कीज़े जैशी राम देखा कैसे भगतों की लाज रखते हैं औ भी कुछ गलत होने दे सकते हैं देखो अपने भगवान पर विश्वात रखो यह हमारा विश्वात और प्रेमी होता है जिससे साक्षात्र लोग की नाज भगतों के लिए कुछ भी करने को तयार हो जाते हैं अपने सुनियोगी उनकी कहानिया उन्होंने भगतों के लिए चलाई है बैल की जगा खुद खेत को जोता है भक्त के यहां नौकरी की है नौकर बंकर और इन सब की एक दोने हजारों घटनाय हमारे अतीज में घटित होई है इसलिक कुछ भी हो जाए भगवान पर अपने विश्वात को हिलने मत दो अगर आपको यह सत्य घटना पसंद आई शरीर में कुछ कंपन हुआ आंखे कुछ नम हुई तो प्लीज इस वीडियो को जादा से जादा शेर करो आप हमारे साथ फेज़ बुक और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हो उसका लिंक मैंने दिस्क्रिप्शन में दिया है प्लीज लाइक शेर और सब्सक्रा थैंक यू हरे कृष्णा